मुकेश राजपूत और ये है चक्रव्यूह। चक्रव्यूह में हम आज की शुरुआत एक बहुत ही खास मेहमान से करने जा रहे हैं। हमारे साथ हैं हरियाणा के कैबिनेट मंत्री कृष्ण कुमार बेदी साहब। चक्रव्यूह में हम उनको जोड़ेंगे और आज जो तीसरी बार लगातार भाजपा की सरकार बनी है इसके बारे में सवालात उनसे करेंगे। सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई, हरियाणा में तीसरी बार सरकार बनी है भाजपा की लगातार। जिस तरीके से नायब सैनी दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं, वैसे ही कृष्ण कुमार बेदी भी दूसरी बार कैबिनेट मिनिस्टर बने हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका चक्रव्यूह में। सबसे पहले तो बताइए आज का दिन कैसा रहा, क्योंकि आज देश भर के तमाम बड़े-बड़े जो नेता थे उनका सबका जमावड़ा एक ही जगह था और वो था पंचकुला और चंडीगढ़। आपकी किन-किन से मुलाकात हुई, क्या बात हुई?
देखिए मुकेश जी, <clears throat> पहले तो मैं आपका और आपके सभी दर्शकों का दिल के गहराइयों से आभार प्रकट करता हूं और आभार प्रकट करता हूं हरियाणा प्रदेश के सभी मतदाताओं का, बहनों और भाइयों का, जिन्होंने लगातार तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की योजनाओं पर, नीतियों पर, करने काम करने के तरीके पर मोहर लगाकर तीसरी बार लगातार हरियाणा प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई और नायब सिंह सैनी जी के नेतृत्व में दूसरी बार हमने आज शपथ लेने का काम किया।
जी।
और रही बात देश भर के नहीं, दुनिया के सर्वश्रेष्ठ नेता नरेंद्र मोदी जी का आज चंडीगढ़ में, पंचकुला में इस शपथ समारोह में रहना और एनडीए के सभी नेताओं का, मुख्यमंत्रियों का, उप मुख्यमंत्रियों का और सभी वरिष्ठ नेताओं का, केंद्रीय मंत्रियों का रहना हमारे लिए बड़ी सौभाग्य की बात है। और मैं आप सभी को यह बताना चाहता हूं कि जब पहली बार मैं मंत्री हुआ उस समय भी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने हमें आकर आशीर्वाद देने का काम किया था 2014 में इसी स्थान पर, और आज 24 में जब तीसरी बार सरकार बनी है तो माननीय नरेंद्र मोदी जी फिर हमें आशीर्वाद देने के लिए आए और साथ में हमारे केंद्रीय गृह मंत्री और बहुत से प्रदेशों के हमारे नेतागण यहाँ पर आए।
जी।
एक बहुत ही यूनिक और उत्साहवर्धक ये कार्यक्रम था। आज पूरे हरियाणा प्रदेश की जनता ने भी नायब सिंह सैनी जी को आशीर्वाद दिया, नरेंद्र मोदी जी का हौसला बढ़ाने का काम किया।
जी। जब आप 2014 से लेकर 2019 तक मनोहर लाल khattar साहब की सरकार में मंत्री थे, उसके बाद 2019 से लेकर और 2024 तक मान लीजिए कि आप मंत्री पद पे नहीं थे, लेकिन आप मुख्यमंत्री के राजनीतिक सलाहकार थे, तो यानी आपका जो अनुभव हुआ डबल हुआ। कार्यकर्ता से आप पहले विधायक बने, फिर मंत्री बने, फिर सलाहकार बन के आप सीएम ऑफिस में, सीएम रेजिडेंस पे रहे।
तो वो वाला तजुर्बा, मंत्री पद का तजुर्बा, और अब क्योंकि ये सरकार बनी है, इसमें जो मुख्यमंत्री बने हैं, सांसद रह चुके हैं, पार्टी के अध्यक्ष रह चुके हैं, छप्पन दिन इनको मुख्यमंत्री के तौर पर काम करने का मौका भी मिला है, आपके साथी हैं पुराने, तो ये जो सरकार है इसको लेकर क्या नक्शा आपके जहन में है और किस तरीके से आगे बढ़ाएंगे?
देखिए, मुझे मनोहर जी के साथ लगातार साढ़े नौ दस साल काम करने का मौका मिला। संगठन में तो मैं लगभग तीस साल से उनके नेतृत्व में काम कर रहा हूं, उनसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला, परंतु मंत्री के तौर पर उनके साथ सरकार में रहा। <clears throat> विभिन्न मुद्दों पर एक एक जो धरातल पर योजनाएं, चाहे ऑनलाइन बुढ़ापा बुढ़ापा पेंशन थी, विधवा पेंशन थी, विकलांग पेंशन थी, चाहे आखिरी टेल तक पानी पहुंचाने की बात थी, चौबीस घंटे जगमग योजना के तहत बिजली देने की बात थी, बिना पर्ची और बिना खर्ची के युवाओं को रोजगार देने की बात थी, चाहे हरियाणा प्रदेश की सड़कों का सुदृढ़ीकरण करने की बात थी, चाहे बीस किलोमीटर के एरिया में महिला कॉलेज खोलने की बात थी, ये सारे के सारी योजनाओं में भागीदार रहा। उनके एक एक योजना को अपनी आंखों के सामने बनते हुए देखा। और परंतु पांच साल तक मैं सीएमओ के अंदर माने मुख्यमंत्री जी के सारे कामकाज को देखता रहा, तो दस साल का मेरा राजनीतिक नहीं, एक प्रशासनिक अनुभव एक अलग से था, परंतु बहुत कुछ सीखते हुए आज ये पार्टी की बहुत सी जिम्मेवारियां निभाते निभाते पार्टी ने फिर मुझे मौका दिया। नरवाना विधानसभा क्षेत्र से मैं चुनाव जीत के आया और आज नायब सैनी जी की कैबिनेट में मुझे मंत्री के रूप में शामिल होने का मौका मिला। नायब सिंह सैनी जी हमारे एक सौम्य मुख्यमंत्री हैं, हंसमुख मुख्यमंत्री हैं और ऊर्जावान मुख्यमंत्री है। परंतु एक पक्ष मैं आपको बताना चाहता हूं कि नायब सिंह सैनी जी एक दृढ़ निश्चयी मुख्यमंत्री हैं। उन्होंने कह दिया था कि चौबीस मैं शपथ तब लूंगा सरकार की, पहले मैं पच्चीस हजार युवाओं को रोजगार, जो congress ने अपने गलत सोच के कारण उनका गला काटने का काम किया था, उन नौजवानों को सबसे पहले मैं पहले लिस्ट उनकी आउट करूंगा, तब जाके शपथ लूंगा। और आज चौबीस हजार भर्ती आपके चैनल पे लगातार फ्लैश हो रही है और हिम्मत सिंह जी के भी हमारे चेयरमैन जी का नाम भी आपके चैनल पे लगातार फ्लैश हो रहा है। तो नायब सिंह सैनी जी का जो दृढ़ निश्चय था वो भी आज उन्होंने दिखाने का काम किया। उनका दृढ़ निश्चय उस दिन भी नजर आया। पूरे देश के अंदर किसी की हिम्मत नहीं हुई। जो कांग्रेसी ये बोलते थे कि एमएसपी एमएसपी, उन्होंने सबसे पहले पूरे देश के अंदर एमएसपी पे किसान की फसल खरीदने का वादा नहीं किया, गारंटी दे दी और चौबीस घंटे में उनकी पेमेंट उनके खाते में डालने की बात की।
जी।
मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि पांच सौ रुपए सिलेंडर प्रत्येक बहन के घर तक पहुंचाने की बात और हर व्यक्ति को जो योग्य है उसको हैप्पी कार्ड के माध्यम से हरियाणा रोडवेज की बसों में फ्री यात्रा करने का एक सौगात देने का काम किया। जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ढिंडोरा पीटता था कि मैंने इतने प्लाट दे दिए सौ सौ गज के, वो प्लाट उनका कब्जा और कागज देने का काम भी नायब सिंह सैनी जी ने किया।
जी, आप बहुत बड़े दलित समाज के भाई बहनों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। इस बार सबसे बड़ा मुद्दा रहा, लगातार जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेता हैं वो कुमारी शैलजा का नाम लेते रहे, बार बार मिर्चपुर कांड याद दिलवाते रहे। तो दलितों को लेकर आपके जहन में अभी क्या आइडियाज़ हैं कि उनकी स्थिति और अच्छी हो? दस साल से आपकी सत्ता चल रही है, तो उनके उद्धार के लिए कुछ आप के दिलो दिमाग में प्लान चल रहा हो?
देखिए, मैं आपके माध्यम से एक बात कहना चाहता हूं। सबसे पहला बड़ा एजेंडा हमारा संकल्प पत्र है, जो हमने चुनाव के दौरान हमारे नेतृत्व ने लोगों के बीच में जारी किया और उस संकल्प पत्र को लोगों ने पढ़कर उस पर विश्वास किया और नायब सिंह सैनी जी के नेतृत्व में दूसरी बार लगातार सरकार बनाने का हमारा काम किया और तीसरी बार bjp की सरकार बनाने का काम किया। लोगों को विश्वास था कि नायब सिंह सैनी और bjp जितना कहती है उतना करती है और जितना करती है केवल उतना ही कहती है, उससे ज्यादा नहीं कहती। और इसी प्रकार से जो मोदी जी ने एक बहुत बड़ा विजन लेकर चले हैं, पूरी दुनिया के अंदर श्रेष्ठ भारत बने और पूरी दुनिया का नेतृत्व भारत करे और तीसरी महाशक्ति आर्थिक तौर पर भारत बने, इस सारे विजन को लेकर हरियाणा प्रदेश की जनता ने भी समझने का काम किया। और जो congress के झूठे और ढकोसले वाले नारेबाजी थी, जो गारंटियां वो देते थे, उनकी गारंटियों को लोगों ने नकारने का काम किया। जिन लोगों ने हमारे संकल्प पत्र पर पढ़कर, हमारे संकल्प पत्र पर विश्वास करके हमें वोट दिया है, हम पहला हमारा एजेंडा ये रहेगा कि उस संकल्प पत्र को धरातल पर उतारें, उनके लोगों के साथ जो वादे किए हैं उसको पूरा करें। परंतु इसके साथ साथ मैं अपना एक एजेंडा आपके सामने रखना चाहता हूं। हमारी सरकार का सबसे बड़ा एजेंडा रहेगा शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा। हम शिक्षा पर बहुत ज्यादा ध्यान देने की कोशिश कर रहे हैं और करेंगे भी। इसी प्रकार से स्वास्थ्य सेवाएं हमारी बढ़िया हो, ये भी मैं आप लोगों को विश्वास दिलाना चाहता हूं। और प्रत्येक नागरिक को यह विश्वास हो, मेरी बहन को, मेरी बेटी को, मेरे भाई को, गरीब को, दलित को, पिछड़े को, मजदूर को, कि मैं सुरक्षित तौर पर हरियाणा के अंदर अपना पालन यापन, जीवन यापन कर सकता हूं। कोई गुंडा तत्व हमें दिन रात किसी प्रकार की कोई धमकी नहीं देगा, हमारे मकान को लूटने का काम नहीं करेगा, हमारे जमीन और प्लाट पर कोई कब्जा करने की हिम्मत नहीं करेगा। ये विश्वास मैं आप लोगों को देना चाहता हूं।
जी।
तीन मुख्य एजेंडे में <clears throat> हम अपने इस सरकार के आपके माध्यम से बताना चाहते हैं।
जी, अभी इस सरकार में 2014 से 2019 तक जो बड़े चेहरे थे उनमें से तीन बड़े चेहरों ने वापसी की है, जिसमें कृष्ण कुमार बेदी जी हैं यानी आप हैं, इसके अलावा राव नरबीर हैं और विपुल गोयल हैं फरीदाबाद से। तो अभी जो मंत्रिमंडल में तो आपको शपथ दिला दी गई है।
मैं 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 आपको करेक्ट करता हूं, हम चार चार लोगों ने वापसी की है।
जी जी
कृष्ण पंवार जी भी पिछली सरकार में मंत्री थे, वो भी <clears throat> इस बार आए या नहीं आए।
जी कृष्ण जी बिल्कुल, हाँ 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 जी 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 हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
हाँ, और राव नबीर जी और विपुल जी और मैं, और सीपीएस के तौर पर श्याम सिंह राणा जी भी थे उस सरकार में।
हाँ हाँ। तो अब क्योंकि मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री साहब के काफ़ी करीबी हैं आप, तो अब थोड़ा सा पेपर लीक करेंगे आप हमारे लिए कि अब मंत्रियों का तो हमें पता लग गया और ये वाली लिस्ट का आपको जाहिर है कि पता ही होगा, लेकिन हमें जो हमारे रिपोर्टर्स हैं वो लगातार कल से इसको पहुंचा रहे थे और हूबहू वही निकली जो नाम हमने News 18 पे चलाए थे। तो कौन सा विभाग मिल सकता है Krishna Kumar Bedi जी को?
देखिए, पेपर लीक अभी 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 तो तीन चार घंटे पहले शपथ ली है भी, जो मेरे संज्ञान में विषय आएगा मैं किसी भी कारण से किसी को किसी को नहीं बताऊंगा।
<laughs>
फिर मुझसे पेपर लीक भी चैनल पे करवा रहे हैं आप। अभी रात भर रुकिए, कल सारे डिपार्टमेंट डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएंगे।
अच्छा ठीक है,
परंतु मैं आपको एक विश्वास दिलाना चाहता हूं, हमने डिपार्टमेंट की चिंता नहीं करनी, हमने संकल्प पत्र की चिंता करनी है।
हाँ।
जिस संकल्प पत्र पर लोगों ने हमें मतदान किया, हमें वोट दिया, डट के वोट दिया, युवाओं ने, अनुसूचित जाति वर्ग के लोगों ने, पिछड़े वर्ग के लोगों ने, किसान ने, मजदूर ने, सभी ने हमारी ताकत बढ़ाने का काम किया, छोटे दुकानदार ने, और इवन कर्मचारियों का एक बहुत बड़ा हव्वा खड़ा किया था, और कर्मचारियों ने इतना डट के मतदान किया, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने का एक बहुत बड़ा योगदान था। और उसके साथ साथ व्यापारी ने और <clears throat> हमारे जो हैंड टू माउथ जो लोग हैं, ताजा कमाते ताजा खाते हैं, उन लोगों ने बड़े विश्वास के साथ हम पर मतदान किया हमारे साथ और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने का काम किया।
चलिए, आप पेपर लीक नहीं करवाते हैं आपसे। अभी अभी खबर आई है कैप्टन अजय यादव ने congress से इस्तीफा दे दिया है और जो ओबीसी के वो अध्यक्ष थे राष्ट्रीय, उससे भी इस्तीफा दे दिया है। तो और फ़ोन भी उनका काफ़ी देर से बंद चल रहा है। तो मुझे सूत्रों के मुताबिक जानकारी मिल रही है वो, वो भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ जा सकते हैं। इसकी कोई जानकारी आपके पास या ये खबर मेरे मुंह से ही सुन रहे हैं आप?
नहीं, मैंने अभी एक्चुअल में क्या है, आज दोपहर के बाद से लगातार मैं किसी चैनल, किसी मीडिया, सोशल मीडिया पे नहीं हूँ, लोगों से मिल रहा हूँ, आप लोगों से सभी लोग बधाई देने के लिए आ रहे हैं।
हाँ।
मैंने अभी ध्यान नहीं किया, मैंने अभी फ्लैश देखी है ये न्यूज, परंतु मैं आप लोगों के पहले भी कह चुका हूं, जितना लोकदलीकरण congress का भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किया, आज तक इतना तो लोकदल का भी लोकदलीकरण नहीं हुआ।
हम्म।
केवल अपने बेटे के लिए उसने सारी congress पार्टी को खा गया वो। आज नवीन जिंदल कहाँ है, आज राव इंद्रजीत सिंह कहाँ है, आज रमेश कौशिक कहाँ है, धर्मवीर सिंह कहाँ है, आज कुलदीप बिश्नोई कहाँ है, किरण चौधरी कहाँ, सभी को तो उसने रिजेक्ट कर दिया और पार्टी से चलता करने का काम किया। और आज जिस प्रकार की आज वो लोकदलीकरण उसने किया था, आज केवल बाप बेटा के अलावा congress में कोई मेरे ख्याल में बचेगा भी नहीं।
जी।
और इस प्रकार की सोच लेकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा और अपने राजकुमार को गद्दी में बिठाना चाहता था, परंतु गद्दी तो बड़ी दूर मिलने की बात थी और बड़े बड़े वो डिगे हाँक रहे थे।
हाँ।
और बेटा तो उससे ज्यादा छलांगे मार रहा था। आज लोगों ने केवल को सोनीपत भी उनसे सो
बड़े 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 नेताओं का नाम लिया आपने जो congress में थे और अब भाजपा में आ गए, तो कहीं जो उनकी सोच है कहीं भाजपा का कांग्रेसीकरण तो नहीं हो रहा है?
मैं नहीं, मैं दूसरी बात कह रहा हूं, मेरी बात सुनो आप मुकेश जी।
हाँ। हम्म।
आज स्थिति क्या है कि सोनीपत में भी केवल एक सीट बची है और वो भी कितने मार्जिन से जीते हैं बड़ौदा की सीट वो शायद आपकी उसकी खरखोदा गई, उनकी राई गई, उनकी आ, कहते हैं गोहाना गई, और किस प्रकार से छह में से केवल एक सीट आई है congress के पास पांच में से।
हम्म।
तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, जिस congress का गढ़ हुआ अपने आप को मानता था भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उससे वो भी उसके हाथ से निकल गई है।
हाँ।
जिस जींद को वो सबसे बड़ी अपनी हैसियत मानता था, वो जींद से भी चारों सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास और
मैं मैं आपको मैं आपको मैं आपको एक एक बात बोलता हूँ Krishna Kumar Bedi जी, मंत्री साहब, ये सब कुछ जो हुआ ना, ये हुआ अति आत्मविश्वास के कारण, और अति आत्मविश्वास, ओवर कॉन्फिडेंस जो है वो हमेशा नुकसान पहुंचाता है। जहां तक सीटों के नंबर्स का सवाल है तो पिछली बार आपकी सीट थी कितनी? चालीस, इस बार कितनी आई? अड़तालीस। उनकी थी इकतीस, उनकी कितनी आई?
अब मैं मैं
सैंतीस। वोट परसेंटेज तकरीबन बराबर ही है, लेकिन ये जो अति आत्मविश्वास, ओवर कॉन्फिडेंस था, ये आपके लिए लक्की साबित हुआ है।
नहीं, मैं बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूं। अति आत्मविश्वास भूपेंद्र सिंह हुड्डा में था, परंतु वो आदमी लगभग जहां तक मेरा आइडिया है कि बहत्तर से पचहत्तर साल की एज के बीच में, तो एक्सपीरियंस कहाँ गया उनका? अति उत्साह किसी का था, कोई नया लड़के थोड़ी थे वो, भाई चौबीस पच्चीस साल का लड़का था, नौजवान था, उत्साह में आ गया। उनको तो एक एक चीज बारीकी से देखनी चाहिए थी। आप अति उत्साह की बात मत कीजिए, उनके कुकर्मों को देखिए। लोगों के आज तक भी जले हुए घर भूले नहीं है, चाहे वो गोहाना कांड हुआ, चाहे मिर्चपुर कांड हुआ है, चाहे भगाना कांड हुआ है, चाहे हरसोड़ा कांड हुआ है, किस प्रकार के उन जुल्म जाते हैं लोगों की। सेक्शन फोर, सेक्शन सिक्स, सेक्शन नाइन के नाम पर किस प्रकार से भोले भाले किसानों की जमीनों को लूटकर बिल्डरों के हवाले कर दिया। पर सारे हरियाणा की राजनीति करेंगे, परंतु नौकरी लगाएंगे जाकर कलोई और सांगी में। और और लोगों ने तो कोई जातिवाद किया होगा, किसी ने एरियावाद किया होगा, किसी ने क्षेत्रवाद किया होगा, उसने तो गोत्रवाद से अलावा ही कुछ नहीं किया।
मतलब आप आप कुल मिला के ये कह रहे हैं कि जो congress की जो congress की congress की जो हार हुई, जो congress की हार हुई उसके जो जिम्मेदार हैं वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं और उनका जो पुत्र प्रेम है वो है, यही कहना चाह रहे हैं आप?
उस आदमी ने अपनी पूरी राजनीति को गोत्रवाद पर हुड्डा के हुड्डा तक सीमित कर दिया। अब देखिए ना, अब आप देखिए ना, अब पांच सांसद जीत के जाते हैं, चार का स्वागत करता है, एक दलित की बेटी सांसद जीत के जाती है, उसका अपमान करता है।
नहीं, यही कह रहे हैं। हाँ जी,
चलते चुनाव में उसको किस प्रकार से व्यवहार उसके साथ किया जाता है, उसको हर प्रकार से नीचा दिखाने की बात की जाती है, रणदीप सिंह सुरजेवाले को साइडलाइन करने की बात की जाती है।
हाँ हाँ, हाँ,
और तो और आज जो कैप्टन अजय सिंह यादव की बात कर रहे हो,
मतलब कुल मिलाकर कुल मिलाकर लबोलबाब यही है कि जो congress की हार हुई उसके जिम्मेदार भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, यही कहना चाहते हैं मंत्री जी।
बाप बेटा है, पुत्र मोह है।
तो फिर आपको तो उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। अगर वो जीत जाते तो क्या होता, फिर मंत्री कैसे बनते, भाजपा की सरकार कैसे आती? तो शुक्रिया कीजिए आप उनका।
भाई, आपके कर्म आपका, आपके कर्म कभी आपका पीछा नहीं छोड़ते, कैसे जीत जाएंगे? वो मिर्चपुर कांड के दलितों की जो दर्द भरी दास्तान है, जिंदा दिनों में जलाए थे, वो दर्द कैसे शांति लेने देगा? वो गोहाना के अंदर दिन दहाड़े पुलिस की मौजूदगी में दलित बस्ती को जला दिया, जिन गरीब किसानों की जमीन लूट कर बिल्डरों के हवाले कर दिया, जिन बेरोजगार नौजवानों की जमीन बिकवाई, नौकरी भी नहीं दी, किसानों को उस समय मुआवजे के बाईस रुपए के दो रुपए के चेक दिया करते थे, पटवारियों को इस प्रकार से ताकतवर बनाया था, किसान को हर जगह अपमानित होना पड़ता था। ये चीजें कैसे भूल जाएंगे लोग? ये हरियाणा है।
अच्छा, तो अब ये जो हरियाणा है ये तीसरी बार भाजपा को मौका दे रहा है। दो बार बिल्कुल पूर्ण बहुमत से सरकार दी, अभी बीच वाली जो सरकार थी उसमें आपको सहायता लेनी पड़ी jjp से। इस बार तो jjp की एक सीट भी नहीं आ पाई, निर्दलियों का साथ पिछली बार भी था, इस बार भी तीन निर्दलीय आपके साथ हैं, तो कुल मिलाकर कंफर्टेबल मेजोरिटी में है, आराम से काम कर सकते हैं। तीन मुख्य कार्य मैं आपसे जानना चाहूँगा जो आप की टॉप प्रायोरिटी रहेंगी आपकी सरकार की।
मैंने अपनी टॉप प्रायोरिटी बता दी है। पहली प्रायोरिटी तो जो संकल्प पत्र के अंदर जो हमने घोषणाएं कर रखी हैं उनको अमली जामा पहचान पहनाना है, वो हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है। हमारे केंद्रीय नेतृत्व ने कल अमित शाह जी ने भी यही बात किया, संकल्प पत्र की एक एक घोषणा इंप्लीमेंट होनी चाहिए, वो पूर्ण होनी चाहिए। दूसरी बात मैंने आपके सामने रखा है, ये हरियाणा खिलाड़ियों की धरती है। हमने बहुत सी मूलभूत सुविधाएं गांव के अंदर, मैं नरवाना क्षेत्र के अंदर युवा में बहुत एनर्जी है, बहुत ताकत है, और कुल मिला के पूरा नरवाना क्षेत्र के अंदर एक नवदीप स्टेडियम के नाम से है और उसमें भी मूलभूत सुविधाओं का बहुत बड़ा अभाव है। हमारे यहाँ पे बड़े बड़े गांव हैं, धनौदा कला गांव है, उझाना है, बेलरखा है, इसी प्रकार से धनौरी है, इसी प्रकार से <clears throat> धमतान साहब है, इसी प्रकार से हमारा धरौदी है। इन बड़े बड़े गांवों के अंदर हम अच्छे स्टेडियम, फैसिलिटी वाले स्टेडियम देकर वहां के नौजवानों को ताकत देकर, मजबूती देकर, ट्रेनिंग देकर देश और प्रदेश का नाम हम आगे बढ़ाना चाहेंगे। और इसी प्रकार से मेडिकल फैसिलिटी हरियाणा के अंदर बेहतर हो, शिक्षा बेहतर हो, और सबसे बड़ी बात हरियाणा के लोगों को सुरक्षा बहुत बेहतर मिले, इसके ऊपर हमारा सबसे बड़ा फोकस रहने वाला है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आप News 18 में जुड़े और तमाम हमारे सवालात का आपने जवाब दिया। हम दिल से आपको शुभकामनाएं देते हैं और आप की ये जो तीसरी बार सरकार बनी है इसको भी हम शुभकामनाएं देते हैं।
मैं मुकेश मुकेश जी मुकेश जी आज मैं आपका
जी जी।
मैं आपका भी आभार प्रकट करता हूं, आपके सभी दर्शकों का भी आभार प्रकट करता हूं और जाते जाते आपसे एक बात कहता हूं कि आज आपने खिंचाई कम की, इसके लिए आपका भी धन्यवाद।
जी। <laughs> नहीं नहीं, खिंचाई नहीं करते, हम तो सवाल पूछते हैं और सवाल पूछेंगे तो ही आपको मंच मिलेगा, आप उनका जवाब दे पाएंगे। लेकिन हमेशा की तरह आप हमारे बुलावे पे आते हैं, हमारे खट्टे मीठे सवालात का जवाब देते हैं, तो वो सिलसिला जारी रहेगा। आज सरकार बनी है, मंत्री बने हैं दूसरी बार, तो आपका मज़ा हम किरकिरा क्यों करें, दोबारा मिलेंगे तो तीखे सवाल आपसे करेंगे।
Thank you, thank you, thank you, thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं और ब्रेक के बाद चक्रव्यूह को आगे बढ़ाएंगे।